List of 41 players जो पूरी तरह सेट है रिटेन होने के लिए। मैं बात कर रहा हूँ Existing NYP के बारे में, जिसका फुल फॉर्म है Existing New Young प्लेयर। आखिर क्या होता है Existing NYP? आसान भाषा में कहूँ तो लास्ट सीजन जो प्लेयर साइन होते ऑक्शन से पहले, जिसे हम नॉमिनेटेड NYP के तौर पे जानते हैं, वो अगले सीजन Existing NYP बन जाते हैं। रूल्स के अकॉर्डिंग जो भी टीम NYP को साइन करती है वो कॉन्ट्रैक्ट दो सीजन्स का होता है, तो दूसरे सीजन वो खिलाड़ी ऑटोमेटिक रिटेन हो जाता है। कुछ एक्सेप्शन भी है इसमें, उसकी चर्चा वीडियो में आगे करेंगे। फिलहाल अभी जानते हैं कौन से है वो 41 खिलाड़ी जो Existing NYP के कैटेगरी में आएंगे और कैसा था उनका परफॉर्मेंस पिछले सीजन, वो भी आपको इस वीडियो में जानने को मिल जाएगा। शुरुआत करते हैं बंगाल वॉरियर्स के साथ। बंगाल वॉरियर्स की टीम से पहला Existing NYP में आएगा महारुद्र गर्जे, जो कि राइट रेडर है। इनको सिर्फ चार ही मैच में मौका दिया गया एंड उस चार मैच में एक भी पॉइंट स्कोर नहीं कर पाए, लेकिन देखते हैं कि इस सीजन इनका किस तरीके से इस्तेमाल होता है। दूसरे खिलाड़ी डिफेंडर है जो कि आदित्य शिंदे है, लेफ्ट कॉर्नर पोजीशन के डिफेंडर है। 16 मैचेस खेले, इन 16 मैचेस में इन्होंने 21 टैकल पॉइंट स्कोर किया, तो ओवरऑल एक अच्छे लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर है एंड इसका इस्तेमाल किया जा सकता है अगर जरूरत पड़ा, या फिर एक परफेक्ट लेफ्ट कॉर्नर का तलाश यहाँ पे बंगाल वॉरियर्स की टीम करेगी ऑक्शन में। एंड अगले खिलाड़ी यहाँ पे दीपक शिंदे है जो कि राइट कॉर्नर पोजीशन के डिफेंडर है। इन्होंने 11 मैचेस खेले, इन 11 मैचेस में इन्होंने 5 टैकल पॉइंट स्कोर किया, तो ज्यादा मौका इनको नहीं दिया गया। अगले यहाँ पे श्रेयस उम्बरदंद है जो कि लेफ्ट कवर के डिफेंडर है। इन्होंने सिर्फ एक ही मुकाबला खेला एंड बाद में इंजरी के कारण रूल आउट हो गए, तो देखते हैं कि श्रेयस इस सीजन अवेलेबल होते हैं कि नहीं। अगली टीम की तरफ बढ़े तो अगली टीम बेंगलुरु बुल्स की टीम है। बेंगलुरु बुल्स की टीम की तरफ से पहले प्लेयर Existing NYP में आएंगे Aditya Pawar, left corner position के डिफेंडर है एंड एक भी मुकाबले में इनको खेलने का मौका नहीं मिला। अगले खिलाड़ी अक्षय धुल है जो कि लेफ्ट रेडर है, 10 मैचेस खेले, इन 10 मैचेस में इन्होंने 61 रेड पॉइंट स्कोर किया। ओवरऑल काफी अच्छा परफॉर्मेंस इन्होंने दिखाया एंड उम्मीद करते हैं कि इस सीजन प्रॉपर रेडर की तरह इनका इस्तेमाल किया जाएगा एंड अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएंगे। अगले खिलाड़ी प्रतीक गुलिया है जो कि लेफ्ट कवर के डिफेंडर है, तेरह मैचेस खेले, इन तेरह मैचेस में इन्होंने 27 टैकल पॉइंट स्कोर किया, तो ओवरऑल इनका भी परफॉर्मेंस काफी बेहतर था। एंड आखिरी प्लेयर अरुल नाथा बाबू है जो कि लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर है, तीन मैचेस में छह टैकल पॉइंट स्कोर किए, ज्यादा मैचेस में इनको खेलने का मौका नहीं मिला। अगली टीम यहाँ पे दबंग दिल्ली की टीम है। दबंग दिल्ली की टीम की तरफ से पहले प्लेयर हो गए Yogesh Dahiya, right corner position के डिफेंडर एंड आप सभी को पता ही होगा कि योगेश दहिया कौन है, क्या ही परफॉर्मेंस इन्होंने अपने डेब्यू सीजन में दिया। 23 मैचेस में 74 टैकल पॉइंट्स, काफी बेहतरीन परफॉर्मेंस था एंड दबंग दिल्ली को राइट कॉर्नर पोजीशन का डिफेंडर ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी, योगेश दहिया अगेन दबंग दिल्ली से ही खेलेंगे। एंड अगले प्लेयर यहाँ पे मनु देसवाल है जो कि लेफ्ट रेडर है, 11 मैचेस खेले एंड इन 11 मैचेस में इन्होंने 7 रेड पॉइंट स्कोर किया, तो ओवरऑल डिसेंट सा परफॉर्मेंस था। एंड अगले यहाँ पे आशीष मलिक है, जो कि लेफ्ट कॉर्नर पोजीशन के डिफेंडर है, 19 मैचेस खेले, इन 19 मैचेस में 48 टैकल पॉइंट स्कोर किया, तो लेफ्ट कॉर्नर पोजीशन के भी काफी बेहतरीन डिफेंडर दबंग दिल्ली के पास मौजूद है। एंड एक और डिफेंडर है जो कि हिम्मत अंतिल है, जो कि लेफ्ट कवर पोजीशन के डिफेंडर है, आठ मैचेस में इन्होंने 12 टैकल पॉइंट स्कोर किया, तो इनका भी परफॉर्मेंस ओवरऑल आप डिसेंट कह सकते हो। अगली टीम हरियाणा स्टीलर्स की टीम है, पिछले सीजन की फाइनलिस्ट एंड क्या ही प्लेयर्स को इन्होंने साइन किया। सबसे पहले तो शिवम पतारे लेफ्ट रेडर, क्या ही परफॉर्मेंस दिखाया, 23 मैचेस में 116 रेड पॉइंट स्कोर किया एंड वंस अगेन मनप्रीत सिंह इनका काफी ज्यादा इस्तेमाल एंड और अच्छे तरीके से इस्तेमाल करते हुए दिख जाएंगे। नेक्स्ट प्लेयर हरदीप कंडोला है जो कि लेफ्ट कॉर्नर पोजीशन के डिफेंडर है, एक भी मुकाबला नहीं खेल पाए एंड उम्मीद करते हैं कि इस सीजन इनको मैचेस में खेलने का मौका मिलेगा। फिर यहाँ पे विशाल टेट है जो कि राइट रेडर है, तीन मैचेस ही खेले एंड इन तीन मैचेस में इन्होंने 24 रेड पॉइंट स्कोर किया। एंड चौथे प्लेयर यहाँ पे जया सूर्या एनएस है जो कि लेफ्ट रेडर है, एक भी मुकाबला नहीं खेले एंड बाद में इंजरी के कारण रूल आउट भी हो गए जया सूर्या एनएस। वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, जून का महीना आ चुका है एंड कभी भी ऑक्शन अनाउंस हो सकता है pro kabaddi के द्वारा एंड जो भी अपडेट्स आएंगे kabaddi इंटरनेशनल kabaddi के वो आपको हमारे TELEGRAM चैनल पे सबसे पहले देखने को मिल जाएगा। तो मेक श्योर आप हमारे TELEGRAM चैनल को फॉलो कर लो, अभी तक नहीं किया है तो TELEGRAM का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो या फिर TELEGRAM पे जाके आप simply at the rate sports news seven search करके ज्वाइन कर सकते हो। अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो फटाफट ज्वाइन कर लो। ओके, सो अब बात करते हैं पिछले सीजन की चैंपियंस टीम पुनेरी पलटन के बारे में। पुनेरी पलटन से भी चार Existing NYP है। सबसे पहले नितिन मलिक जो कि राइट रेडर है, चार मैचेस खेले एंड एक भी पॉइंट स्कोर नहीं कर पाए। जाहिर सी बात है पुनेरी पलटन के पास और भी ज्यादा यंग प्लेयर्स है, यंग रेडर्स है, तो इनको मौका नहीं मिल पाया। उम्मीद करते हैं कि इस सीजन इनको मौका दिया जाए। अगले यहाँ पे डिफेंडर है जो कि दादा सो पुजारी है, राइट कॉर्नर पोजीशन के डिफेंडर। इन्होंने भी ज्यादा मैचेस नहीं खेले, पांच ही मैचेस में दिखे एंड इन पांच मैचेस में छह टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। हमारे नेक्स्ट प्लेयर वैभव कामले है जो कि लेफ्ट कवर पोजीशन के डिफेंडर है, दो मैचेस खेले, इन दो मैचेस में इन्होंने तीन टैकल पॉइंट स्कोर किया। एंड आखिरी प्लेयर यहाँ पे तुषार है, तुषार अदावडे जो कि राइट कवर के डिफेंडर है, छह मैचेस खेले एंड इन छह मैचेस में इन्होंने तीन टैकल पॉइंट स्कोर किया। अगली टीम की तरफ बढ़ते हैं। अगली टीम तेलुगु टाइटंस की टीम है। तेलुगु टाइटंस से भी आपको चार खिलाड़ी देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले प्रफुल्ल जवारे जो कि लेफ्ट रेडर है, 19 मैचेस में 43 रेड पॉइंट स्कोर किया। ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस नहीं था लेकिन उम्मीद करते हैं कि इस सीजन अच्छे तरीके से परफॉर्मेंस दिखाए। अगले यहाँ पे ऑलराउंडर है जो कि संजीवी एस है, ऑलराउंडर है।
राइट रेडर भी है एंड साथ ही साथ राइट कॉर्नर पोजीशन के डिफेंडर भी है। सत्रह मैचेस में इन्होंने 41 रेड पॉइंट स्कोर किया एंड आठ टैकल पॉइंट्स भी स्कोर किया। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस इन्होंने दिखाया रेडिंग में एंड उम्मीद करते हैं कि डिफेंस में भी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएंगे। लेकिन आप कह सकते हो कि संजीवी एस एक काफी अच्छे ऑलराउंडर है, आने वाले सीजन्स में और भी अच्छा परफॉर्मेंस ये इंप्रूव कर सकते हैं। अगले यहाँ पे रेडर है जो कि ओमकार पाटिल है, राइट रेडर, 10 मैचेस में 19 रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। एंड आखिरी प्लेयर अंकित जागलान है, लेफ्ट कॉर्नर पोजीशन के डिफेंडर, 11 मैचेस में 18 टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया है। अगली टीम की तरफ बढ़ते हैं। अगली टीम तमिल थलाइवास की टीम है। सबसे पहले विशाल चहल देखने को मिल जाएंगे जो कि राइट रेडर है, 10 मैचेस में 34 रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिखा पाए, लेकिन उम्मीद करते हैं कि इस सीजन अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएंगे। फिर यहाँ पे रौनक खारबे जो कि राइट कवर पोजीशन के डिफेंडर है, पांच मैचेस में चार टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। फिर नितिन सिंह है जो कि राइट रेडर है, नौ मैचेस में खेलने का मौका मिला, इन नौ मैचेस में 20 रेड पॉइंट्स नितिन सिंह ने स्कोर किया। एंड आखिरी प्लेयर नितेश कुमार है जो कि लेफ्ट कॉर्नर के डिफेंडर है, नौ मैचेस खेले एंड इन नौ मैचेस में चार टैकल पॉइंट स्कोर किया। तो तमिल थलाइवास की टीम ने यंग प्लेयर्स का इस्तेमाल अच्छे तरीके से पिछले सीजन नहीं किया एंड उम्मीद करते कि इस सीजन चारों प्लेयर्स का ही अच्छे तरीके से इस्तेमाल किया जाएगा। एंड इसी के साथ अगली टीम की तरफ बढ़े तो अगली टीम यू मुंबा की टीम है। यू मुंबा की टीम से सबसे पहले हमें देखने को मिल जाएंगे सोमबीर गोस्वामी जो कि लेफ्ट कॉर्नर पोजीशन के डिफेंडर है, पंद्रह मैचेस खेले हैं, पंद्रह मैचेस में इन्होंने 44 टैकल पॉइंट स्कोर किया है। तो ओवरऑल काफी अच्छा परफॉर्मेंस हमें इनसे देखने को मिला है। फिर अगले प्लेयर यहाँ पे मुकिलन है जो कि लेफ्ट कवर के डिफेंडर है, नौ मैचेस खेले, इन नौ मैचेस में इन्होंने चौदह टैकल पॉइंट स्कोर किया है। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस डिसेंट सा था एंड उम्मीद करते हैं कि इस सीजन अच्छा खेलेंगे। अगले प्लेयर गोकुल कन्नन है जो कि राइट कवर के डिफेंडर है, तेरह मैचेस में उन्नीस टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। एंड आखिरी प्लेयर बिट्टू बनवाला है जो कि राइट कॉर्नर पोजीशन के डिफेंडर है, ग्यारह मैचेस खेले एंड इन ग्यारह मैचेस में इन्होंने 20 टैकल पॉइंट स्कोर किया है। सो, जैसे कि आपको पता है कि अभी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 चल रहा है एंड कल ही के दिन इंडिया एंड आयरलैंड का मुकाबला था, वन साइडेड मुकाबला था, इंडिया जीत गई एंड अब टीम इंडिया अपना नेक्स्ट मुकाबला पाकिस्तान के अगेंस्ट संडे को या फिर 9 जून को खेलने वाली है। ये मुकाबला कौन सी टीम जीतेगी, इंडिया या फिर पाकिस्तान, ये जानने के लिए आप Raja cricket analyst Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हो। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के सभी मैचेस के टॉस प्रेडिक्शन, मैचेस के प्रेडिक्शन आपको सबसे पहले देखने को मिल जाएगा एंड काफी अच्छे एक्यूरेसी के साथ प्रेडिक्ट किया जा रहा है। तो आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो फटाफट ज्वाइन कर लीजिए, बिल्कुल फ्री में आप ज्वाइन कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको Raja cricket analyst Telegram channel का लिंक सबसे पहले देखने को मिल जाएगा। तो ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट आप ज्वाइन कर लीजिए Raja cricket analyst Telegram channel को। ओके सो अगली टीम है थ्री टाइम की चैंपियंस पटना पायरेट्स की टीम। पटना पायरेट्स की टीम से सबसे पहले प्लेयर देखने को मिल जाएंगे सुधाकर एम। लेफ्ट रेडर है, अपने पहले सीजन में काफी अच्छे तरीके से परफॉर्मेंस इन्होंने दिखाया। 19 मैचेस में 103 रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया एंड इस सीजन अगेन पटना पायरेट्स के जर्सी में देखने को मिल जाएंगे खेलते हुए एंड सुधाकर एम से और भी ज्यादा उम्मीदें है कि अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएंगे। अगले प्लेयर भी रेडर है जो कि कुणाल मेहता है, लेफ्ट रेडर, दो मैचेस ही में खेले एंड एक भी पॉइंट स्कोर नहीं कर पाए। एंड आखिरी प्लेयर अभिनाथ सुभाष है जो कि लेफ्ट कवर पोजीशन के डिफेंडर है, एक मैच खेला एंड एक भी पॉइंट इन्होंने स्कोर नहीं किया। अगली टीम यूपी योद्धास की टीम है। यूपी योद्धास की टीम से हमें गगन गौड़ा देखने को मिल जाएंगे जो कि राइट रेडर है, तेरह मैचेस खेले, इन तेरह मैचेस में इन्होंने 92 रेड पॉइंट स्कोर किया, तो ओवरऑल इनसे काफी अच्छा परफॉर्मेंस हमें देखने को मिला। अगले प्लेयर शिवम चौधरी है जो कि लेफ्ट रेडर है, आठ मैचेस खेले, इन आठ मैचेस में ग्यारह रेड पॉइंट स्कोर किया, तो इनसे भी परफॉर्मेंस हमें ज्यादा कुछ अच्छा देखने को नहीं मिला। एंड आखिरी प्लेयर है हितेश जो कि राइट कवर पोजीशन के डिफेंडर है, सत्रह मैचेस में इकतीस टैकल पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया, तो इनसे भी काफी अच्छा परफॉर्मेंस हमें देखने को मिला। सीजन नाइन की चैंपियन जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम से दो खिलाड़ी देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले अभिजीत मलिक जो कि राइट रेडर है, पांच मैचेस ही में खेलने का मौका मिला एंड इन पांच मैचेस में सोलह रेड पॉइंट्स इन्होंने स्कोर किया। एंड दूसरे प्लेयर अभिमन्यु रघुवंशी है जो कि राइट रेडर है एंड ज़्यादा कुछ पता नहीं है, शायद से एक भी मुकाबला नहीं खेले हैं अभिमन्यु। एंड आखिरी टीम है गुजरात जायंट्स की टीम। गुजरात जायंट्स से सिर्फ एक ही खिलाड़ी देखने को मिलेगा जो कि नितिन जागलान है, लेफ्ट रेडर है, नौ मैचेस खेले एंड इन नौ मैचेस में इन्होंने सत्रह रेड पॉइंट स्कोर किया। ओके, सो पिछले सीजन तीन ऐसे खिलाड़ी थे जिनका दो साल का NYP कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद भी दूसरे सीजन वो खिलाड़ी रिटेन नहीं हुआ। बेंगलुरु बुल्स की टीम से राजेश, तेलुगु टाइटंस से मोहित एंड यूपी योद्धा से दुर्गेश कुमार, ये तीन ऐसे खिलाड़ी थे जो एग्जिस्टिंग NYP के लिस्ट में शामिल नहीं थे। तो क्या इसकी वजह थी? वैसे तो इस पे कोई ऑफिशियली कंफर्मेशन नहीं था कि इस प्लेयर को एक्सक्लूड क्यों किया गया, लेकिन आप आइडिया लगा सकते हो। सबसे पहला तो सिंपल रीजन हो सकता है कि वो खिलाड़ी इंजर्ड हो, अगले सीजन के लिए अवेलेबल ना हो, जिसके कारण कॉन्ट्रैक्ट टूट गया। दूसरा वजह ये हो सकता है कि वो प्लेयर कुछ ऐसा एक्टिविटी करे जो रूल्स के अगेंस्ट हो, जिसके वजह से जो कॉन्ट्रैक्ट है वो यहाँ पे टीम को तोड़ना पड़ा। तो ये दो ऐसे आइडियाज आप लगा सकते हो, या फिर इस पे अभी भी कोई एक्चुअल रीजन नहीं पता चला है कि इसके पीछे क्या रीजन है जिसके कारण टीम जो कॉन्ट्रैक्ट है दो साल का वो यहाँ पे तोड़ती है। बट या आप इससे समझ सकते हो कि टीम अगर चाहे तो ये दो साल का कॉन्ट्रैक्ट तोड़ सकती है, सेकंड सीजन वो खिलाड़ी रिटेन नहीं होगा, लेकिन ये हमें बहुत ही कम केस में देखने को मिलेगा। तो आपको जानने को मिल गया कि इस सीजन के कौन है एग्जिस्टिंग NYP प्लेयर्स एंड क्या होता है एग्जिस्टिंग न्यू यंग प्लेयर्स। लेकिन क्या आपको आरवाईपी के बारे में पता है, इलीट प्लेयर के बारे में पता है एंड कैसे रिटेन प्लेयर्स का सैलरी डिसाइड होता है? आपको नहीं पता तो इस वीडियो में अच्छे तरीके से मैंने एक्सप्लेन किया है। नहीं देखा है तो इस वीडियो को क्लिक करके आप देख सकते हो। तब तक मिलते हैं उसी वीडियो में। Thanks for watching.